हाय गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में, एक और नया दिन, एक और नई गाड़ी। और आज हमारे साथ है MG की हेक्टर। अब आप में से काफ़ी सारे लोग बोलेंगे MG की हेक्टर का ऑलरेडी रिव्यू कर चुका हूँ, तो आज ये वीडियो किस बात के लिए? तो दोस्तों आपको बता दूँ, पिछले साल ये गाड़ी लॉन्च हुई थी अपने इस फेसलिफ्ट एवटार के अंदर, और पिछले साल मैंने इसका रिव्यू कर दिया था। बट ये जो वेरिएंट आप देख रहे हैं ये है basically second top variant. Diesel में इसे टॉप वेरिएंट माना जाता है, और ये गाड़ी जो आपको दिखा रहा हूँ ये है डीजल मैनुअल का top end variant. Whereas last time जो दिखाई थी वो थी पेट्रोल ऑटोमेटिक, और डीजल मैनुअल में आपको सैवी प्रो वेरिएंट देखने को नहीं मिलता है। तो इसे टेक्निकली हम डीजल का तो टॉप एंड मान सकते हैं, बट वैसे हेक्टर की रेंज का अगर माने तो ये सेकंड टॉप वेरिएंट है। तो सोचा इस वेरिएंट के भी फीचर्स और डिटेल्स आपको बता दूं, और वैसे भी एक साल हो गया हेक्टर आपको दिखाए हुए, तो एक बार दोबारा दिखा दूं। बाकी इस गाड़ी का ड्राइव रिव्यू आ रहा है आपके लिए बहुत ही जल्दी, उसके लिए ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। अब चलिए चलते हैं अपने डिटेल्ड वॉक अराउंड की तरफ, और वहाँ देते हैं आपको इस हेक्टर की सभी डिटेल्स जो आपके लिए जाननी ज़रूरी हैं।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah.
चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वॉक अराउंड को। और आज के इस वॉक अराउंड में पहले आपको टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस और डायमेंशंस बताते हैं इस MG Hector 2024 की। तो सबसे पहले आप देखेंगे तो यहाँ कोई हाइड्रोलिक स्ट्रट्स नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं तो यहाँ पे आपको पेट्रोल और डीजल दोनों ही इंजन ऑप्शन मिल जाते हैं। ये जो गाड़ी आपको दिखा रहा हूँ ये है 2 लीटर डीजल इंजन के साथ, टर्बो डीजल इंजन है, आप देख सकते हैं। पावर की बात करें 170 PS के साथ 350 Nm का टॉर्क। इंसुलेशन आपको बॉडी में भी करी गई है और अंडर हुड भी करी गई है। और हुड की अगर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा हैवी है, वहाँ कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। नेक्स्ट अब आ जाते हैं अपनी डायमेंशंस की तरफ, और साइड में आपको और चीज़ें भी बताएंगे। तो विड्थ की बात करते हैं सबसे पहले, क्योंकि फ्रंट से आपको विड्थ की जस्टिफिकेशन हो पा रही होगी, तो 1835 mm की विड्थ है इस गाड़ी की। नेक्स्ट आ जाते हैं अपनी साइड प्रोफाइल की तरफ, और साइड प्रोफाइल से आपको और डिटेल्स मिल जाएंगी इस गाड़ी की। तो इस टाइम आपको लेंथ का एक आइडिया मिल पा रहा होगा, और लेंथ अगर आपको बताऊं तो 4699 mm की, यानी कि ऑलमोस्ट 4.7 मीटर्स की गाड़ी है ये। ग्राउंड क्लियरेंस आपको दिख पा रही होगी, तो 185 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है गाड़ी के अंदर, और 2750 mm का व्हील बेस है। अब व्हील बेस कैसे बोलते हैं, तो दोनों व्हील्स के सेंटर डिस्टेंसेस को मेजर किया जाता है तो निकल के आता है व्हील बेस। नेक्स्ट टायर्स की तरफ आ जाते हैं। तो यहाँ आप देखेंगे 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स हैं, 215 55 R eighteen. Front में दी गई हैं डिस्क ब्रेक्स। उसके अलावा ग्लास एरिया काफ़ी अच्छा है गाड़ी का। रेयर में भी आपको डिस्क ब्रेक्स दे दी गई हैं, तो यानी कि ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स इस गाड़ी के अंदर आपको अवेलेबल हो जाती हैं। नेक्स्ट चलते हैं अपने फ्यूल की तरफ। तो फ्यूल टैंक कैपेसिटी इस गाड़ी की है 60 लीटर्स की। डीजल यहाँ पे मेंशन्ड है और एड ब्लू भी आप यहीं से फिल करेंगे। बाकी नेक्स्ट चलते हैं अपने बूट स्पेस की तरफ। तो बूट को ओपन कर लेते हैं की सही, ये रही कुछ इसकी की। और आप देखेंगे इलेक्ट्रॉनिक बूट रिलीज आता है इस गाड़ी के अंदर। नेक्स्ट हम चलते हैं बूट स्पेस की तरफ। तो 587 लीटर्स की बूट स्पेस है गाड़ी के अंदर और सॉफ्ट टाइप पार्सल ट्रे आपको इस गाड़ी के अंदर मिल जाती है। राइट साइड में आपको मिलेगा एक बूट लैम्प भी और रेयर सीट आप देखेंगे 60-40 स्प्लिट के अंदर है। नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको टूल किट वगैरह देखने को मिल जाएगी। और बूट को करते हैं बंद। हाइट के बारे में आपको बता देते हैं। स्पेयर व्हील आपको अंडर बॉडी में देखने को मिलता है इस गाड़ी का और गाड़ी की हाइट है 1760 mm की। अब दोस्तों डायमेंशंस और स्पेसिफिकेशंस आपको मैंने बता दी इस गाड़ी की। नेक्स्ट आ जाते हैं अपने डिज़ाइन एलिमेंट्स की तरफ, क्योंकि डिज़ाइन भी दिखाना और बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल आप देखेंगे गाड़ी की, तो ग्रिल क्रोम स्टडेड आपको देखने को मिलने वाली है। आप देखेंगे कुछ डायमंड डिज़ाइन पैटर्न में आपको क्रोम का यूसेज देखने को मिल रहा है। सेंटर में मिलता है एक MG का लोगो, उसके जस्ट नीचे एक कैमरा की प्लेसमेंट, उसके नीचे आप देखेंगे तो आपको एक नंबर प्लेट की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। ग्रिल में सिर्फ क्रोम और पियानो ब्लैक का टच आपको देखने को मिलेगा, कोई रफ ब्लैक प्लास्टिक का यहाँ पे यूज़ नहीं है। तो ये चीज़ दिखाता है गाड़ी की प्रीमियमनेस को। नेक्स्ट नीचे आ जाते हैं तो आपको इवन स्किड प्लेट भी क्रोम के अंदर देखने को मिल रही है और एयर डैम दे दिया गया है। साथ ही बात करते हैं तो फ्रंट पार्किंग सेंसर्स आपको नीचे की क्लैडिंग में देखने को मिलते हैं, जो कि साइड से आपको दिखाता हूँ। और ग्रिल का ये क्रोम डीआरएल्स तक कनेक्ट होता है, जो कि एक लुक बनाता है हेक्टर की। एलईडी डीआरएल्स डुअल फंक्शन करते हैं टर्न इंडिकेटर्स का भी, और लाइटिंग के सराउंड में भी आपको पियानो ब्लैक एक्सेंट और क्रोम का टच मिलेगा। दो एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स दिए गए हैं, जो कि एक हाई बीम और एक लो बीम के लिए, और नीचे आपको फॉग लैम्प भी एलईडी में मिलता है। नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट सेंसर। उसके अलावा बात करें तो फ्रंट प्रोफाइल में कुछ इतना ही था। इसमें आपको रेडार या कैमरा नहीं मिलता क्योंकि ये सेकंड टॉप वेरिएंट है हेक्टर का। नेक्स्ट आ जाते हैं अपनी साइड प्रोफाइल की तरफ। तो सबसे पहले तो आप फुल साइड प्रोफाइल देख सकते हैं इस गाड़ी की। डायमेंशंस वगैरह डिटेल्स आपको दे दी। डिज़ाइन में आप देखेंगे तो 360 डिग्री क्लैडिंग मिलती है आपको गाड़ी के अंदर। और सेंटर में डोर्स के यहाँ आपको क्रोम के टच में मॉरिस गैराजेस की बैजिंग मिलती है। अलॉयज़ पे आ जाते हैं सबसे पहले। 18 इंच के आपको ये तो बता दिया, बट इनका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और डायमंड कट पैटर्न के अंदर ये आपको दिए जाते हैं। आपके जो ओ आर वी एम्स हैं वो बॉडी कलर के अंदर है और इनके अंदर भी एल ई डी टर्न इंडिकेटर्स मिलते हैं और साइड कैमरा भी आपको इनके अंदर देखने को मिल जाता है। विंडो बेल्ट लाइन आपको क्रोम के अंदर देखने को मिलती है और बी पिलर, सी पिलर और डी पिलर आपको ब्लैक मिलते हैं ताकि आप फ्लोटिंग रूफ डिज़ाइन एक्सपीरियंस कर पाएँ। ऊपर चलते हैं रूफ की तरफ, तो यहाँ आप देखेंगे एक आपको बड़ी पैनारोमिक सनरूफ देखने को मिलती है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे साइज़ की है और इस टाइम मैंने ओपन करी हुई है। सिल्वर कलर में रूफ रेल्स मिलती हैं और एक मिल जाता है आपको बॉडी कलर में shark fin antenna. Glass area काफ़ी अच्छा लगा गाड़ी का और ग्राउंड क्लियरेंस 185 mm की ठीक ठाक है अगर सेगमेंट के हिसाब से देखें। बाकी अब आ जाते हैं पीछे, तो पीछे आप देखेंगे तो यहाँ पे एक स्पॉइलर टाइप की फिनिश बनाई गई है जो कि एक अच्छा लुक प्रोवाइड कराती है गाड़ी को। हाई माउंट स्टॉप लैम्प दिया गया और यहाँ आप देखेंगे तो छोटा सा वॉशर है, तो वाइपर, वॉशर, डिफॉगर तीनों ही चीज़ें गाड़ी के अंदर आ जाती है। कॉन्टिन्यूस डिज़ाइन टेल लैम्प्स दिए गए हैं जो कि हाल ही में अपडेट किए गए थे और क्रोम का टच है, MG का लोगो यहाँ पे प्लेस्ड है और रिवर्स कैमरा की प्लेसमेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं। नीचे देखेंगे तो नंबर प्लेट के लिए जगह हेक्टर की बैजिंग कर दी गई है क्रोम के साथ और रेयर बम्पर में आपको मिलते हैं रिफ्लेक्टर्स। साथ ही नीचे आ जाते हैं तो चार पार्किंग सेंसर्स और क्रोम में यहाँ पे भी स्किड प्लेट देखने को मिल जाती है। बाकी टो हुक यहाँ पे प्रोवाइडेड है और ये जो है ये बेसिकली फेक एग्जॉस्ट टाइप आप बोल सकते हैं। यहाँ से आ रहे हैं अपने रिफ्लेक्टर्स और एक अच्छी चीज़ यहाँ पे दी गई हैं लाइट्स जो कि आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो जैसे ही आप बूट को कर देंगे ओपन तो यहाँ आपके इंडिकेटर्स वर्क करना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा जब आप बूट बंद कर देंगे तो इंडिकेटर्स आपके ऊपर वापस पहुँच जाते हैं और नीचे चलें अंडर बॉडी में तो स्पेयर व्हील आपका यहाँ पे प्लेस्ड आपको देखने को मिलता है। तो ये कुछ क्वार्टर प्रोफाइल है इस MG Hector की। तो दोस्तों अब इंटीरियर के फीचर्स और डिटेल्स पे जाने से पहले आपको बता देता हूँ, स्पेस का आइडिया दे देता हूँ इस गाड़ी के बारे में। तो सबसे पहले आप देखेंगे ड्राइवर सीट मेरे हिसाब से एडजस्ट है। मेरी हाइट है फाइव फुट टेन और बाकी आप जानते हैं फिजिक थोड़ा सा हेल्दी है, तो उस चीज़ को अगर कंसिडरेशन में लें, अंडर थाई सपोर्ट ठीक ठाक है। हेडरूम की अगर बात करते हैं तो कोई दिक्कत परेशानी यहाँ पे नहीं है और ड्राइविंग के दौरान मैनुअल गाड़ी चलाने में भी कोई ऐसी दिक्कत परेशानी मेरे को नहीं लगी है।
अब मेरी एडजस्टमेंट के हिसाब से चलते हैं पीछे और पीछे देखते हैं कि इसमें कितनी स्पेस बचती है। हेक्टर में आपको एक प्लस वेरिएंट भी मिलता है जिसमें आप सिक्स या सेवन सीटर ऑप्शन ऑप्ट कर सकते हैं। जब प्लस का रिव्यू करूंगा तब उसकी स्पेस बताएंगे। ये है five seater car. Ingress outgress काफ़ी इजी है और यहाँ कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। अब आ जाते हैं पीछे, यहाँ बैठ के देखते हैं। तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल सीटिंग है पीछे, अंडर थाई भी काफ़ी गाड़ियों से बेहतर है। लेग रूम आप देखेंगे तो काफ़ी सारा है। हेड रूम थोड़ा सा कम है मेरी हाइट के हिसाब से, बट ये जो आर्मरेस्ट है थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए था ये मेरे हिसाब से, क्योंकि यहाँ पे हाथ थोड़ा सा लटक रहा है। उसके अलावा अगर बात करें आगे और पीछे दोनों ही जगह एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए गए हैं और पीछे की सीट में मैं रिक्लाइन एंगल को भी थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकता हूँ। ओवरऑल स्पेस के मामले में माने फाइव सीटर कार में कोई कमी नहीं है स्पेस के रिगार्डिंग। चलिए दोस्तों अब चलते हैं इंटीरियर की तरफ और वहाँ भी आपको दिखा देते हैं सभी चीज़ें। रिक्वेस्ट सेंसर आपको यहाँ प्लेस देखने को मिलता है और बॉडी कलर और क्रोम मिक्स के अंदर आपको डोर हैंडल्स देखने को मिलते हैं। अंदर आ जाएंगे तो आपको डुअल कलर यूसेज देखने को मिलेगा, ब्लैक और बेज या फिर आप ऑफ वाइट या क्रीम जो इसे बोलना चाहें आप बोल सकते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे ऊपर आपको हार्ड प्लास्टिक मिलेगा, बट ये जितना भी लाइटर पार्ट आप देख रहे हैं ये आपका लेदर के अंदर दिया गया और परफोरेटेड लेदर का भी यहाँ पे यूसेज है। ट्विटर की प्लेसमेंट यहाँ पे कर दी गई है और एक ट्विटर यहाँ पे भी है। और यहाँ आप देखेंगे तो सिल्वर फिनिश में आपको मिलते हैं डोर हैंडल्स। विंडो लॉक, चार पावर विंडोज़ और लॉक अनलॉक यहाँ पे दे दिया गया। पियानो ब्लैक टच है और एक कॉइन होल्डर आपको यहाँ पे मिल जाता है। नीचे आप देखेंगे तो बॉटल होल्डर है और स्पीकर की प्लेसमेंट कुछ ऐसी करी गई है, सिल्वर सराउंड यहाँ पे दे दिया गया है। यहाँ आप देखेंगे तो पावर एडजस्टेबल सीट्स आपको देखने को मिलती हैं और मॉरिस गैराजेस की स्कफ प्लेट भी आपको देखने को मिल रही है। सीट्स के अंदर बात करें तो वेंटिलेटेड सीट्स हैं, इसीलिए आपको नॉर्मल और परफोरेटेड लेदर दोनों का ही यूसेज देखने को मिल रहा है। प्लस आ जाते हैं अपनी साइड की तरफ, तो यहाँ आप देखेंगे एसी वेंट्स में आपको सिल्वर और पियानो ब्लैक दोनों ही टचेस मिल रहे हैं। नीचे आपको हल्की सी ब्लू एम्बिएंट लाइट देखने को मिल रही होगी। और यहाँ अगर आप देखेंगे तो ये कुछ बटन्स हैं अपने मिरर से रिलेटेड, ओ आर वी एम्स जिन्हें बोला जाता है, हेडलैम्प लेवलर, यहाँ से आप ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ से आप बूट रिलीज़ कर सकते हैं। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ आप देखेंगे तीन पेडल्स, क्योंकि ये एक मैनुअल गाड़ी है। यहाँ से आप अपना हुड और फ्यूल लिड ओपन कर सकते हैं और यहाँ एक कबी होल है जहाँ पे इस टाइम गाड़ी की चाबी पड़ी है। चलिए अंदर बैठ जाते हैं और डोर को कर लेते हैं बंद और फिर बताते हैं और डिटेल्स आपको इस गाड़ी के बारे में। बाकी डिटेल्स पे जाने से पहले गाड़ी को कर लेते हैं स्टार्ट।
ये हो चुकी है गाड़ी स्टार्ट और प्लीज़ रिफ्यूल की वार्निंग यहाँ पे मेरे को गाड़ी स्टार्ट करते ही आ चुकी है। खैर, उस बात को छोड़ते हैं और आ जाते हैं अपनी नेक्स्ट डिटेल्स की तरफ। राइट साइड की चीज़ें तो आपको दिखा दी, अब यहाँ आप देखेंगे तो आपको ऑटो हेडलैम्प्स देखने को मिल जाते हैं गाड़ी के अंदर और राइट साइड में टिपिकल हेडलाइट कंट्रोल है। लेफ्ट साइड में आपको मिलते हैं वाइपर कंट्रोल और नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे प्लेस्ड है आपका स्टार्ट स्टॉप बटन। स्टीयरिंग की तरफ आ जाएं तो टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों ही तरह की एडजस्टमेंट है। लेदर रैप्ड है, MG का लोगो, हॉर्न कैसा है, कुछ इस तरीके का हॉर्न है। राइट साइड के कंट्रोल्स की बात करें तो ये सभी कंट्रोल्स मीडिया रिलेटेड आपको देखने को मिल रहे हैं और लेफ्ट साइड में आपको MID और क्रूज कंट्रोल के बटन्स देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं अपने इस 14 इंच के touchscreen system की तरफ। तो दोस्तों काफ़ी बड़ा touchscreen system है और उसके अलावा काफ़ी ज़्यादा फीचर लोडेड है। उसके अलावा आप देखेंगे तो एक सिल्वर सराउंड आपको इसके चारों ही तरफ देखने को मिल रही है जो कि कनेक्ट होती है यहाँ तक, सेंटर कंसोल तक बेसिकली। इसके ऊपर अभी और डिटेल में बात करेंगे। नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपका वायरलेस चार्जर, एक यूएसबी सॉकेट प्लेस्ड है, 6 स्पीड का मैनुअल गियर नॉब और यहाँ आप देखेंगे तो ventilated seats, traction control, hazard lamp switch और यहाँ पे भी वेंटिलेटेड सीट और एसी मैक्स का एक बटन दिया गया है। यहाँ पे एक बटन है जिससे आप पार्किंग सेंसर्स ऑन या ऑफ कर सकते हैं और यहाँ आप देखेंगे ट्विन कप होल्डर्स, इनके अंदर भी आपको एम्बिएंट लाइट देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट सेंटर आर्मरेस्ट जो कि थोड़ी बहुत स्पेस के साथ आता है और इसके अंदर आपको एक 12 वोल्ट का सॉकेट भी दिया गया है। पैसेंजर डोर आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके का है और एक बार कोशिश करता हूँ हेडलाइट ऑन करने की, जिससे आपको एम्बिएंट लाइट थोड़ी बहुत अगर दिख पाती है तो दिखा देता हूँ। तो I hope कि आपको थोड़ी बहुत एम्बिएंट लाइट दिख पाई होगी या समझ आई होगी। बेसिकली यहाँ पे एक कटआउट है एम्बिएंट लाइट का जो इस टाइम ब्लू में है और यहाँ पे भी आपकी एम्बिएंट लाइट का यूसेज है। डैशबोर्ड की बात करते हैं तो ये सॉफ्ट टच दिया गया है, यहाँ पे आपका पियानो ब्लैक और सिल्वर का यूसेज, ये अगेन सॉफ्ट टच, यहाँ एम्बिएंट लाइट, हार्ड प्लास्टिक और ग्लव बॉक्स आपका ठीक ठाक साइज का दे दिया गया। नेक्स्ट आते हैं तो ऊपर एक पैनोरामिक सनरूफ आपको देखने को मिल जाती है। मिरर की बात करें तो मिरर विद एलईडी लाइट यहाँ पे आपको देखने को मिलता है और यहाँ पे भी ट्विन केबिन लाइट्स दी गई हैं जो कि एलईडीज के अंदर है। आप सनरूफ को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। सनग्लास होल्डर आपको दे दिया गया, ऑटो डिमिंग आईआरवीएम और ड्राइवर साइड आपको टिकट होल्डर तो दिया ही गया, साथ में आपको एक लाइट और मिरर भी प्रोवाइड करा दिया गया।
उसके अलावा यहाँ आप देखेंगे तो एक वार्निंग दी गई है, do not use blower और infotainment system in engine off mode. तो ये बैटरी को प्रिजर्व करने की वार्निंग है। उसके अलावा भी आप और डिटेल्स पढ़ सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं इस टच स्क्रीन और इस एमआईडी की डिटेल्स की तरफ। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं एमआईडी की डिटेल्स की। तो कुछ इस तरीके से स्टार्ट होता है, MG का लोगो आ जाता है, थोड़ी सी रिफ्लेक्शन आ रही है राइट साइड में, उस चीज़ को इग्नोर करिएगा। और गाड़ी के अंदर क्योंकि फ्यूल कम है तो फ्यूल की वार्निंग भी आपको देखने को मिल रही है। अब चलते हैं बेसिक डिटेल्स की तरफ। तो यहाँ आपको लेफ्ट साइड में फ्यूल की डिटेल्स मिलेंगी। यहाँ पे रेंज बताएगा 11,604, ये है ओडोमीटर की रीडिंग, आरपीएम, डिजिटल स्पीड और राइट साइड में आपको मिलता है टेम्परेचर मीटर। उसके अलावा और डिटेल्स की तरफ चलें तो यहाँ आप देखेंगे ट्रिप डिटेल्स और एवरेज, उसके साथ trip B, current speed, instantaneous fuel economy, next driving time, again range दिखा रहा है आपको, और टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम। ये कुछ चीज़ें दी गई हैं फर्स्ट मेन्यू के अंदर। सेकंड मेन्यू में आप देखेंगे तो वार्निंग मैसेज जो कि अभी कोई नहीं है। उसके अलावा फटीग ड्राइविंग आप सेट कर सकते हैं कितनी देर की होनी चाहिए। उसके अलावा ब्राइटनेस आप एडजस्ट कर सकते हैं और कम या ज़्यादा कर सकते हैं अगर आपको कम ब्राइटनेस से काम चल जाता है। बाकी अभी आपको वीडियो में दिखाना है तो ब्राइटनेस को मैक्सिमम कर लेते हैं। नेक्स्ट चलते हैं तो यहाँ अगर आप अपना फ़ोन कनेक्टेड रखेंगे तो आपको अपने एमआईडी से ही सभी डिटेल्स मिल जाएंगी आपके म्यूज़िक से रिलेटेड। अभी दिखा रहा है फ़ोन इज़ नॉट कनेक्टेड. बाकी नेविगेशन की डिटेल्स भी आ जाती हैं यहाँ पे, और ये है आपका होम स्क्रीन। चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं इस 14 इंच के म्यूज़िक सिस्टम या touchscreen system की सभी डिटेल्स। तो सबसे पहले आप देखेंगे तो आप इसे इस तरीके से स्लाइड करके यूज़ कर सकते हैं एक टैबलेट की तरह। यहाँ आप देखेंगे तो सभी फीचर्स आपके सामने आ जाते हैं जैसे जनरली आपके फ़ोन में आते हैं, और यहाँ आप अपनी वॉल्यूम और ब्राइटनेस वगैरह को एडजस्ट कर सकते हैं। ये तो बेसिकली हो गया शॉर्टकट मेन्यू। उसके अलावा टाइम आपको यहाँ पे दिख रहा है। मैप माई इंडिया से आप अपना मैप चला सकते हैं अगर आप ऑफलाइन कनेक्टेड ऑफलाइन है, कनेक्टेड नहीं है। अब नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं तो एंड्रॉयड ऑटो आता है इसके अंदर वायरलेस। इस टाइम आप मेरा फ़ोन देखेंगे तो कोई भी वायर इसमें कनेक्टेड नहीं है, और यहाँ एंड्रॉयड ऑटो पे मैं अगर टच करूँगा तो सीधा ये मेरे को मेरी पसंदीदा लोकेशन पे नेविगेट कर रहा है। बाकी एंड्रॉयड ऑटो में और फीचर्स भी आप चला सकते हैं। पर्सनल डिटेल्स की तरफ तो नहीं जाऊँगा। और यहाँ आप देखेंगे तो एक MG का ऑप्शन आता है जिससे आप वापस से होम स्क्रीन पे पहुँच जाते हैं। एसी पे अगर आप क्लिक करेंगे तो बेसिकली आप एसी को सेट कर पाएंगे, क्योंकि आप देखेंगे तो यहाँ पे एसी के लिए कोई अलग से कंट्रोल्स नहीं है। तो यहाँ से power on, power off, modes, auto, AC on या ऑफ, फ़ैन स्पीड कम या ज़्यादा, एसी मैक्स का एक ऑप्शन मिलता है आपको, और उसके अलावा आप टेम्परेचर सेट कर सकते हैं। P M two point five filter आता है इसके अंदर, और ये एक ऐसी चीज़ है जो मुझे पर्सनल लेवल पे उतनी सही नहीं लगी, क्योंकि ड्राइविंग के दौरान एसी को यूज़ करने में वॉइस कमांड्स का यूज़ कर रहा था मैं, रादर देन मैं स्क्रीन को खोल के एक एक ऑप्शन को टच करूं जो मुझे यूज़ करना है। बाकी ए क्यू आई आप देखेंगे तो सेटिस्फैक्ट्री दिखा रहा है इस टाइम, और एसी के अंदर ये कुछ डिटेल्स हैं। Apple CarPlay again same features के साथ आता है। और नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ चलते हैं तो ये आ गए हम व्हीकल में। अब यहाँ पे आप अपनी सनरूफ को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। आप देखेंगे तो नीचे आपको एक एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है जहाँ से सनरूफ कंट्रोल हो पा रही है। अभी इसे करते हैं बंद। व्हीकल सेटिंग्स में हम इस टाइम लैंप की तरफ आ जाते हैं तो follow me home headlamp, find my car, और ये कुछ फीचर्स आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी एम्बिएंट लाइट पे आते हैं तो आपको रैंडम कलर्स में चाहिए या एक फिक्स कलर में चाहिए, वो चीज़ आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। विंडोज़ की बात करें तो रिमोट की से विंडोज़ एक्सेस हो पाए या ना हो पाए, ये चीज़ आप यहाँ से टिक या अनटिक कर सकते हैं। लॉक की तरफ आते हैं तो रिमोट की से सिर्फ ड्राइवर डोर लॉक हो या अनलॉक हो, वो चीज़ आप एडजस्ट कर सकते हैं। इग्निशन ऑफ पे अनलॉक होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, और होना चाहिए तो सारे डोर या फिर सिर्फ ड्राइवर डोर। बाकी speed sensing door lock, walk away lock, approach unlock, ये फीचर्स को भी आप अपने हिसाब से ऑन या ऑफ कर सकते हैं। टेल गेट ऑटो ओपन हो या ना हो, और हो तो कितने परसेंट ओपन हो, ये चीज़ भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। साइड मिरर ऑटो फोल्ड होने चाहिए लॉक होने पे या नहीं होने चाहिए, ये ऑप्शन आपको दे देती है गाड़ी। वाइपर में वाइपर मेंटेनेंस आपको बताए या ना बताए, ये ऑप्शन है। वायरलेस चार्जिंग अगर आप चाहें, जैसे आपके फ़ोन में वायरलेस चार्जिंग नहीं है तो आप यहाँ से इसे ऑफ कर देंगे और फिर कोई भी सामान इजीली वहाँ रख सकते हैं। Tyre pressure monitoring system again आप यहाँ से देख सकते हैं। तो ये कुछ फीचर्स मिलते हैं आपको व्हीकल के अंदर, और बाकी ब्लूटूथ वगैरह के फीचर्स हैं, और व्हीकल सेटिंग्स तो आपको दिखा दी थी। अब चलते हैं सेटिंग्स के अंदर। तो थोड़ा सा स्लो है सिस्टम, बट अपना काम ठीक ठाक कर देता है। और टच रिस्पॉन्स भी आप देखेंगे तो हल्का सा एक एक सेकंड का लैग आपको मिलता है, बट ऐसा नहीं है कि टच रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है, बस थोड़ा सा लेट रिस्पॉन्स कर रहा है, इतनी सी बात है। बाकी ये टिपिकल आपके एंड्रॉयड वाले कंट्रोल्स हैं तो इनकी डिटेल में नहीं जाते हैं। और नेक्स्ट आ जाते हैं अपने 360 डिग्री कैमरा की तरफ। तो दोस्तों टू डी थ्री डी दोनों ही व्यू आप यहाँ से ले सकते हैं, और थ्री डी व्यू में आप चाहें तो इसे थोड़ा सा स्क्रॉल भी कर सकते हैं, बट क्वालिटी वगैरह अगर बात करें तो कुछ टाइम पहले आपको ग्लॉस्टर के रिव्यूज़ दिए थे, उससे बेहतर हो चुकी है क्वालिटी इसमें, बट उतनी ज़्यादा बेहतर अभी भी नहीं है कि आपको एक एक चीज़ बिल्कुल क्लियरली दिख जाए। अब अगर आप बाहर देखेंगे ग्लास के तो आपको प्रॉपर ग्रीन ग्रास और प्रॉपर रोड वगैरह दिख रही है, बट यहाँ अगर आप देखेंगे तो कलर्स काफ़ी ज़्यादा फेडेड आउट हैं। टू डी मोड में भी चलें तो फ्रंट साइड व्यू वगैरह भी यहाँ पे ले सकते हैं आप। ये देखिए राइट साइड, ये रेयर और ये आ गया अपना लेफ्ट साइड। तो ये कुछ चीज़ें हैं, बाकी आप इन्हें अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। डायनामिक गाइडलाइंस आपको चाहिए नहीं चाहिए, चाहिए तो स्टैटिक चाहिए या फिर मूविंग चाहिए, ये सभी फीचर्स आप एक्सेस कर सकते हैं। चलिए अब चलते हैं बैक सीट की तरफ और वहाँ देते हैं आपको बाकी डिटेल्स। दोस्तों फ्रंट की डिटेल्स हो गई, अब चलते हैं बैक सीट पे। स्पेस वगैरह का आइडिया आपको पहले ही दे दिया था, बस पीछे क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइडेड हैं वो आपको दिखाना बाकी है और फिर चलते हैं अपने वर्डिक्ट की तरफ। तो रेयर डोर में भी सेम ही चीज़ें हैं, आप देखेंगे तो ये जो क्रीम पार्ट है या बेज पार्ट है, यहाँ पे लेदर का यूज़ है, बाकी सारा हार्ड प्लास्टिक के अंदर है। सिल्वर कलर में डोर हैंडल, पीछे आपको सिंगल ट्वीटर और नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, बॉटल होल्डर, ये चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। कॉइन होल्डर है, पियानो ब्लैक टच है और पावर विंडो के कंट्रोल है। बैक सीट की तरफ आ जाएं तो यहाँ आप देखेंगे तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट पीछे और दो आगे, armrest with twin cup holder दिया गया और रेयर सीट्स को आप हल्का फुल्का एडजस्ट भी कर सकते हैं। उसके अलावा स्पेस में कोई दिक्कत नहीं है। सीट बैक पॉकेट्स यहाँ पे दे दी गई हैं, रेयर एसी वेंट्स हैं और नीचे आपको यूएसबी सॉकेट मिलता है। बाकी यूएसबी टाइप सी सॉकेट इसके अंदर नहीं है। और सनरूफ बंद करने के बाद इसका कर्टन सही है, तो कर्टन में कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। और रेयर से इंटीरियर का व्यू आता है कुछ इस तरीके का। तो दोस्तों देखा आपने इस MG Hector के डीजल मैनुअल के टॉप एंड वेरिएंट का एक वॉक अराउंड रिव्यू। इस वेरिएंट का नाम आपको बताऊं तो इस वेरिएंट का नाम है Sharp Pro और इसके ऊपर पेट्रोल में एक और वेरिएंट आता है जिसे बोला जाता है सैवी प्रो। अब बात करते हैं मेरा क्या टेक है इस गाड़ी को लेके। तो दोस्तों एक बहुत बड़ी कमी बोलें या फिर जो एक ऐसी चीज़ है जिसकी डिमांड है मार्केट में बट MG ने नहीं प्रोवाइड कराई है, वो है ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। दोस्तों पेट्रोल हो या डीजल, इतनी बड़ी गाड़ी मैनुअल में लेने वाले कम लोग होते हैं और मेरे हिसाब से यहाँ पे ऑटोमेटिक का ऑप्शन ज़रूर होना चाहिए था, वो एक थोड़ी सी कमी है। उसके अलावा अब जो डीजल मैनुअल भी लेना चाह रहा है, मान लीजिए मैंने ये गाड़ी डिसाइड करी और मेरे पास बजट का कोई इशू नहीं है, इस प्राइस सेगमेंट की भी बात करें तो इसकी सेगमेंट में और गाड़ियाँ इससे थोड़ी महंगी निकल के आ रही हैं, तो अगर मैं अडास वगैरह एंजॉय करना चाहता हूँ, इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक जैसे फीचर एंजॉय करना चाहता हूँ, तो डीजल गाड़ी लेके मैं वो फीचर्स एंजॉय नहीं कर पा रहा हूँ। एक ये थोड़ी सी मुझे कमी लगी।
बाकी अदरवाइज स्पेसिफिकली अगर इस गाड़ी से रिगार्डिंग बात करें तो फीचर लोडेड है, पावरफुल है और मज़ा आता है चलाने में। बट एक ऑटोमेटिक मिल जाता तो और ज़्यादा मज़ा आ जाता, क्योंकि दोस्तों जब हम थोड़ी सी महंगी गाड़ियों की तरफ चलते हैं तो लग्जरी और कंफर्ट हमारी प्रायोरिटी हो जाती है। MG के ब्रांड में आप जानते हैं लग्जरी की कोई कमी नहीं है और ना ही कोई कमी है फीचर्स की, बस वही है थोड़ा सा कंफर्ट मिल जाता अगर एक अच्छा ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन इस इंजन और इसके इस गाड़ी के साथ पेयर किया जाता। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।